Hello friends, welcome to my youtube channel G S classes में आपका स्वागत है। friends, आज के हम अपने इस वीडियो में TGT PGT sociology practice set number 27 को सॉल्व करेंगे। ये प्रैक्टिस सेट बिल्कुल ही सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयार किया गया है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। आपका एक लाइक हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है, इस वजह से वीडियो को पूरा देखने के बाद वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए सॉल्व करते हैं आज के हमारे प्रैक्टिस सेट नंबर 27 के क्वेश्चन नंबर 1 को। आज का हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है, स्त्रियों के लिए विवाह अनिवार्य कहा जाता है क्योंकि यही एकमात्र संस्कार है जो उनके द्वारा संपन्न किया जाता है। तो यह किसके अनुसार कहा गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number B, K M Kapadia के अनुसार। किसके अनुसार? के एम कपाड़िया के अनुसार। के एम कपाड़िया के अनुसार स्त्रियों के लिए विवाह अनिवार्य कहा जाता है क्योंकि यही एकमात्र संस्कार है जो उनके द्वारा संपन्न किया जाता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज का हमारा सेकंड क्वेश्चन है, यह कथन कि यह जरूरी नहीं कि अनुष्ठानिक रूप से विवाहित पति ही अपनी पत्नी से उत्पन्न बच्चों का वैधानिक जनक हो, निम्नलिखित जातियों या समुदायों में से किस पर, किस एक पर पुराने जमाने में लागू होता था? तो यह किस एक पर पुराने जमाने में लागू होता था? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, नायर जनजाति पर। क्योंकि नायर जनजाति में क्या होता था कि बहुपद विवाह की प्रथा के प्रचलन के कारण जो है स्त्रियों को सभी भाइयों के साथ जो है संभोग करना पड़ता था, जिससे इस बात का निर्धारण करना जो है बहुत कठिन हो जाता था कि बच्चे का वास्तविक पिता कौन है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, नायर जनजाति में। आज का हमारा थर्ड क्वेश्चन है, पी कोलेंडा ने भारत में नाभिकीय परिवार के कुछ संगठन कोटियां दी हैं, निम्नलिखित में से कौन सी एक कोलेंडा द्वारा प्रस्तुत कोटियों में से नहीं है? तो इनमें से कौन सा है जो कोलेंडा द्वारा प्रस्तुत कोटियों में से एक नहीं है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, अनुपूरिक वंशज। पी कोलेंडा ने भारत में नाभिकीय परिवार को टोटल 12 कोटियों में जो है बांटा है, जिसमें अनुपूरिक वंशज शामिल नहीं है। यह जो अनुपूरिक वंशज है यह शामिल नहीं है। ये जो अनुपूरिक नाभिकीय है, उपनाभिकीय और एकल व्यक्ति गृहस्थ, ये तीनों ही जो हैं कोलेंडे द्वारा प्रस्तुत कोटियों में जो है शामिल हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। बढ़ते हैं हम आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये पूछ रहा है कि सामाजिक स्तरीकरण, इसमें टोटल 3 पॉइंट दिए गए हैं। कौन कौन से पॉइंट हैं? पहला पॉइंट है हमारा समाज का अधिश्रेणिक विभाजन है। दूसरा पॉइंट है लोगों की सांस्कृतिक पृष्ठभूमि पर आधारित है। तीसरा पॉइंट है समाज की समूहों में विभाजन की संवेदनात्मक जो है व्यवस्था है। तो क्वेश्चन पूछ रहा है कि उपयुक्त में से कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही है? राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, 1 और 2 दोनों, यानी कि सामाजिक स्तरीकरण जो है यह समाज का अधिश्रेणिक विभाजन है और लोगों की सांस्कृतिक पृष्ठभूमि पर आधारित है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए।
बढ़ते हैं हम आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, निम्नलिखित समाजशास्त्रियों पर विचार कीजिए। यहाँ पे चार समाजशास्त्री का नाम दिया गया है। पहले हैं, पहला है पियरे वान डेरबर्ग, दूसरा है किंग्सले डेविस, तीसरा है मेलविन ट्यूमिन और तीस चौथा है हमारा गिहार्ड लांस्की। तो क्वेश्चन पूछ रहा है हमारा कि इनमें से जो है, इनमें से किन समाजशास्त्रियों ने सामाजिक स्तरीकरण के मार्क्सवादी और प्रकार्यवादी सिद्धांतों के मध्य समाधान का प्रयास किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तीन और चार, यानी कि मेलविन ट्यूमिन और गिहार्ड लांस्की। मेलविन ट्यूमिन और गिहार्ड लांस्की ने सामाजिक स्तरीकरण के मार्क्सवादी और प्रकारवादी सिद्धांतों के मध्य समाधान का जो है प्रयास किया है। ट्यूमिन की मानता है कि स्तरीकरण समाज में अति प्राचीन काल से विद्यमान रहा है और मार्क्स की भी मान्यता यही है कि प्रत्येक युग में समाज में दो वर्ग श्रमिक एवं पूंजीपति विद्यमान रहे हैं। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो यहाँ पे टोटल कितने कथन दिए गए हैं? तो यहाँ पे टोटल चार कथन दिए गए हैं। पहला पॉइंट है, भाषा पृथक्कीकरण के जैव सामाजिक रूप का आधार है। दूसरा है, आयु पृथक्कीकरण के सामाजिक सांस्कृतिक रूप का आधार है। तीसरा पॉइंट है, लिंग पृथक्कीकरण के जैव सामाजिक रूप का आधार है। और चौथा पॉइंट है हमारा, धर्म पृथक्कीकरण के जैव सामाजिक रूप का आधार है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि दो, तीन और चार। ठीक है, क्या हो जाएगा? दो, तीन और चार। सामाजिक पृथक्कीकरण यानी कि विभेदीकरण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा जो है व्यक्तियों और समूहों को कुछ मूर्त आधारों पर विभाजित किया जाता है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, दो, तीन और चार। बढ़ते हैं हम आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हमारा, पुस्तक व्हाइट कॉलर, पुस्तक जो है white collar American middle classes के लेखक कौन है? पुस्तक white collar American middle classes के लेखक कौन है? तो कौन है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number D, C Wright Mills. कौन है? सी राइट मिल्स। पुस्तक white collar American middle classes के लेखक सी राइट मिल्स हैं। आज का हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सिद्धांत इस दृष्टिकोण का समर्थन करता है कि असमानता न केवल विशेष क्षेत्रीय होती है बल्कि जरूरी भी? तो यह किसका सिद्धांत है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी, प्रकारवादी का। किसका? प्रकारवादी सिद्धांत है। गिटलर की मान्यता है कि असमानता सभी संस्कृतियों की विशेषता है, यद्यपि एक समूह से दूसरे समूह में, एक संस्कृति से दूसरे संस्कृति में असमानता के विस्तार एवं प्रकार में अंतर पाया जाता है, जबकि प्रकारवादी डेविस मूर के अनुसार असमानता समाज में अचेतन व अपरिहार्य रूप से व्याप्त है। इस मान्यता के अनुसार सभी समाजों में ऐसी व्यवस्था पाई जाती है कि बहुत अधिक महत्व के पद समाज में योग्य व्यक्तियों के को जो है सौंप दिए जाते हैं। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक जातियों के बीच संरचनात्मक दूरी बनाए रखने में सहायता करता है? तो कौन सा है जो एक जातियों के बीच संरचनात्मक दूरी बनाए रखने में सहायता रखता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, शुचिता और प्रदूषण। जातियों के बीच संरचनात्मक दूरी बनाए रखने में शुचिता और प्रदूषण जो है सहायता करते हैं। इसका अध्ययन लुई डूमा ने, किसने इसका अध्ययन जो किया था वह लुई डूमा ने अपनी पुस्तक होमो हिरार्कियस में जो है किया हुआ है। किसमें? होमो हिरार्कियस में जो है इसका जो है अध्ययन जो है लुई डूमा ने किया हुआ है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित लक्षणों पर विचार कीजिए। यहाँ पे टोटल चार पॉइंट दिए गए हैं। पहला है संख्या बल, दूसरा है आर्थिक परिस्थिति, तीसरा है अनुष्ठानात्मक परिस्थिति, चौथा है राजनीतिक शक्ति और पांचवा है विधिक परिस्थिति। तो क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से कौन प्रबल जात के लक्षण है, नहीं है। तो इनमें से कौन प्रबल जात के लक्षण नहीं है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी, केवल पांच। यानी कि यह जो विधिक परिस्थिति है या जो विधिक परिस्थिति है यह प्रबल जात के लक्षण नहीं है, जबकि देखा जाए तो संख्या बल, आर्थिक परिस्थिति, अनुष्ठात्मक परिस्थिति और राजनीतिक शक्ति, ये चारों ही जो हैं प्रबल जात के लक्षण हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी कि प्रबल जात के लक्षण कौन नहीं है, तो यह विधिक परिस्थिति यह प्रबल जात की जो है लक्षण नहीं है। बढ़ते हैं हम आज के अपने अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, आधुनिक समाज में यदि एक किसान का पुत्र, आधुनिक समाज में यदि एक किसान का पुत्र एक शहर में कुशल कारखाना श्रमिक हो जाता है तो यह उदाहरण है। तो यह किसका उदाहरण है? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ऊर्ध्वमुखी गतिशीलता का उदाहरण है। तो यह किसका उदाहरण है? तो यह ऊर्ध्वमुखी गतिशीलता का उदाहरण है। जब किसी व्यक्ति या समूह का एक सामाजिक स्तर से दूसरे सामाजिक स्तर में गमन होता है तो उसे ऊर्ध्वमुखी गतिशीलता जो है कहा जाता है। इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित जाति समूहों पर विचार कीजिए। यहाँ पे टोटल चार चार जो है जाति समूह दिए गए हैं। पहला है पंजाब के जाट सिख, दूसरा है तमिलनाडु के नाडार, तीसरा है उत्तर प्रदेश के जाटव और चौथा है कर्नाटक के बोकलिंग। ठीक है, बोकलिंग। क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से किन समूहों में जाति व्यवस्था में ऊर्ध्वमुखी गतिशीलता हुई है। तो इनमें से कौन से समूह है जिनमें जो है जाति व्यवस्था में ऊर्ध्वमुखी गतिशीलता हुई है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एक, दो और जो चार, यानी कि पंजाब के जाट सिख, तमिलनाडु के नाडार, फिर से देख लेते हैं, पंजाब के जाट सिख, तमिलनाडु के नाडार और कर्नाटक के वोकलिंग में जो है जात व्यवस्था में ऊर्ध्वमुखी गतिशीलता जो है देखने को मिली है। पंजाब के जाट सिख, तमिलनाडु के नाडार तथा कर्नाटक के वोकलिंग में जाट व्यवस्था में ऊर्ध्वमुखी गतिशीलता जो है हुई है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित विशेषताओं पर विचार कीजिए। यहाँ पे टोटल चार पॉइंट, तीन पॉइंट दिए गए हैं। पहला है समाज का खंडनात्मक जो है विभाजन, दूसरा है व्यवसायों का बेरोक विभाजन, तीसरा है नागरिक और धार्मिक नियोगताएं और विशेषाधिकार। तो इसमें क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें इनमें से जाति व्यवस्था की विशेषताएं कौन सी हैं। तो जो इनमें जो है जाति विशेषताओं की जो जो विशेषताएं हैं जाति व्यवस्था की, इनमें से कौन कौन सी हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एक और तीन। यानी कि आप ऐसा कह सकते हैं कि जाति व्यवस्था की विशेषताएं जो है समाज का खंडनात्मक विभाजन है और नागरिक और धार्मिक नियोगताएं और इसका विशेषाधिकार है। ठीक है, क्या होता है कि घुरियों ने जाति की निम्न छह विशेषताओं का उल्लेख किया है। जो इसमें को जो है घुरियों ने जात की निम्न छह विशेषताओं का उल्लेख किया हुआ है। पहला है समाज का खंडनात्मक विभाजन, दूसरा है नागरिक एवं धार्मिक नियोगताएं एवं विशेषाधिकार, तीसरा है संस्तरण, चौथा है भोजन तथा सामाजिक सहवास पर, पर जो है प्रतिबंध, पांचवा है पेशे के अप्रतिबंधित चुनाव का अभाव और विवाह संबंधी प्रतिबंध। ये सभी जो है छः, टोटल छः हुए हैं जो घुरियों ने जात प्रथा जो है विशेषताओं जो टोटल छः हैं जिनमें जो है जिसको जो है घुरियों ने जात प्रथा के जो है लेख दिए हुए हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस समाजशास्त्री ने कहा है कि वर्ग उन विभिन्न स्थितियों के जो कि व्यक्ति समाज की उत्पादन व्यवस्था में धारित करते हैं आधार पर विकसित हैं? तो किसके आधार पर विकसित हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा option number B, Karl Marx और मार्क्स वेबर के। मार्क्स के अनुसार एक सामाजिक वर्ग को उसके उत्पादन के साधनों और संपत्ति के वितरण के साथ होने वाले संबंधों के संबंध में जो है परिभाषित किया जा सकता है। मार्क्स और वेबर ने वर्ग के आर्थिक आधार को जो है स्वीकार किया हुआ है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, 1917 की रूसी क्रांति और उन्नीस सौ उनचास की चीनी क्रांति घटित हुई थी, तो यह कौन से समाजों के बीच घटित हुई थी? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अत्यधिक औद्योगिकृत तथा अल्प नगरीकृत समाजों के बीच। रूसी क्रांति 1917 में मुख्यतः औद्योगिक समाजों द्वारा की गई थी। और चीनी क्रांति के जनक कौन थे? तो चीनी क्रांति के जो जनक थे वो थे माओत्से। कौन थे? माओत्से थे। आ, जो है चीनी क्रांति के जनक माओत्से तुंग जो है ये कृषकों को क्रांति का उद्गम स्थल मानते थे। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी एक जनजाति पशुचारक समुदाय है? तो निम्नलिखित में से कौन सी एक जनजाति है जो पशुचारक समुदाय है? ऑप्शन नंबर ए है अपटनी, ऑप्शन नंबर बी है बैगा, ऑप्शन नंबर सी है मिसनी मिसमी और ऑप्शन नंबर डी है टोडा। तो इनमें से कौन सा आंसर सही है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी टोडा। ठीक है, टोडा जो है यह दक्षिण भारत की नीलगिरि पहाड़ियों पर पाए जाने वाली पशुपालन जनजाति है। इस जनजाति की महिलाओं को भैंसा छूना निषिद्ध है। यह जो है इनकी जो संस्कृत है, इनकी संस्कृत को धैंस संस्कृत के नाम से जाना जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, समाजवाद उद्योगवाद की संगठनात्मक विशेषताओं की पूर्णतः उपेक्षा कर सका, इसे स्वीकार किया। तो इसे किसने स्वीकार किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option number A Daniel Bell ने। किसने? डेनियल बेल ने। समाजशास्त्र उद्योग की संगठनात्मक विशेषताओं की पूर्णतः उपेक्षा कर सका, इसे जो है डेनियल बेल ने अस्वीकार किया है। ठीक है, ध्यान करिएगा, ये अस्वीकार करना नहीं है, ये है अस्वीकार करना। ठीक है, ध्यान रखिएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा option number A Daniel Bell ने। आज का हमारा अगला प्रश्न है, रॉबर्ट पार्क तथा बर्गेस ने आधुनिक नगरों की निम्नलिखित संकेंद्रीय अंचलों की एक श्रृंखला में व्यवस्थित किया है। तो टोटल यहाँ पे पांच पॉइंट दिए गए हैं। पहला है अभिगमनकर्ता अंचल, दूसरा पॉइंट है संक्रमण क्षेत्र, तीसरा पॉइंट है केंद्रीय व्यापार जिला, चौथा पॉइंट है हमारा श्रमजीवी जनसंख्या अंचल और पांचवा पॉइंट है आवासीय अंचल। तो क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? क्वेश्चन कह रहा है कि पार्क तथा बर्गेस के अनुसार इन पांच संकेंद्रीय अंचलों का केंद्र से बाहर की ओर सही अनुक्रम है। तो इनका जो सही अनुक्रम है वह क्या होगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पहले नंबर पे तीसरा, दूसरे नंबर पे जो है दूसरा, तीसरे नंबर पे चौथा, चौथे नंबर पे पांचवा और पांचवें नंबर पे पहला। यानी कि आप ऐसा कह सकते हैं कि पार्क तथा बर्गेस ने केंद्रीकृत प्रतिरूपण प्रखंड पर जोर दिया है। इनके अनुसार पांच संकेंद्रीय अंचलों का केंद्र से बाहर की ओर का जो सही क्रम है वह निम्न प्रकार है। जैसे पहले नंबर पर है केंद्रीय व्यापार जिला, दूसरे नंबर पे है, पहले नंबर पर कौन है तो यह केंद्रीय व्यापार जिला है, दूसरे नंबर पर कौन है तो यह संक्रमण क्षेत्र है, तीसरे नंबर पर है श्रमजीवी जनसंख्या, चौथे नंबर पे हमारा अंचल आवासीय जो है अंचल जो है, और पांचवें नंबर पे है हमारा अभिगमनकर्ता अंचल। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। आज का हमारा अगला प्रश्न है, वर्ग संरचना के संदर्भ में डेनियल बेल का अच्छी सिद्धांत क्या है? तो क्या है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि व्यावसायिक तथा तकनीकी पेशों की सर्वोच्चता। वर्ग संरचना के संदर्भ में डेनियल बेल का अच्छी सिद्धांत व्यावसायिक तथा तकनीकी पेशों की सर्वोच्चता से संबंधित है, जो कि जो इसका उत्तर है उत्तर औद्योगिक समाज की विशेषता है, जो जो है उत्तर औद्योगिक समाज की विशेषता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। आज का हमारा लास्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने कहा है कि मानव विकास के उपागमन में ज्ञान, कर्म और भक्ति सम्मिलित है? तो यह किसने कहा है? राइट आंसर होगा option number B, Swami Vivekananda ने। किसने कहा है? स्वामी विवेकानंद ने। स्वामी विवेकानंद ने कहा है कि मानव विकास के उपागम में ज्ञान, कर्म और भक्ति सम्मिलित है। तो इस वजह से इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, और हाँ, अगर आपको वीडियो पसंद नहीं आया है तो आप वीडियो को डिसलाइक कर दें। और आपने वीडियो को डिसलाइक क्यों किया है इसको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर ज़रूर बताएं, जिससे क्या होगा कि हम आपके कमेंट को नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर कंसीडर करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि आपको हमारे सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए हम आपसे अपने मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।